प्रेस दे बेल आइकन ओन दे यूट्यूब आप योट्यूब आप पिछले वीडियों में जाना था कि बास्तिले किला को कैसे गिराया गया था आज हम इस वीडियों में जाने हैं कि आखिर बास्तिलिक के लिए को गिराने का कारण क्या था राजा ने आदेश दे दिया था आर्मी को वहां जाने का लेकिन असल में राजा ने आदेश क्यों दिया था इन तमाम बातों को अच्छे से समझने के लिए हमें flashback में जाना पड़ा जिस तरह movie में आप movie का कुछ important point जो पहले आ जाता है important scene पहले आ जाता है उसकी बाद screen blank हो जाता है और वहाँ पे लिखाता है 10 साल पहले 10 गंटे पहले और फिर पीछे flashback में जाके story फिर से return होती है तो ठीक उसी तरह मैं यहाँ पर 15 साल पहले जाओंगा ताकि 15 साल पहले की जो flashback के story जिससे मैं आपको relate कर सकूंगे French Revolution में कि जो important घटना है बास दिले के लिए गिरा जाने की घटना उसके होने का कारण क्या था तो आए जानते कि 15 साल पहले क्या हो रहा था 15 साल पहले 1774 में ऐसा हुआ कि एक राजा गद्दी वे बैठता है उसका नाम है Louis 16 जी पैना है Louis 16 और उसकी वाइफ थी वो आस्ट्रिया की थी और उसका नाम था Mary Mary Antonio तो Louis 16 और Mary Louis 16 उस टाइम 20 साल गा था जब उसको गद्दी वे बैठाया गया और उसके साथ एक बड़ा ट्रेजडी ये था कि उसका खजाना खाली रहा वो तो बड़ा खुश हो रहा है कि मैं राजा बन गया लेकिन उसका खजाना खाली हो गया अब सवाल ही आ रहा है कि खजाना खाली क्यों था कि खजाना खाली इसलिए था क्योंकि उसके पापा जो कि लूइस 15 थे लुइस 15 ने क्या किया था? वार किया था? किस से वार किया था? इंगलेंड से हुई, साथ साल लंबी लड़ाई तो आप जानते हैं कि लड़ाई में काफी पैसा खर्च हो जाता है तो पूरा ख़जाना खाली हो चुका था अब ये राजा जो नहीं, राजा बना है इस पर बहुत सारी जिम्यदारी है क्या क्या जिम्यदारी है? कि ये गॉर्णमेंट स्कूल, कॉलेज है आरमी है और खुद इसका कोड रबार है शुकि वर्साई में था जैसे वर्साई पैलेस कहते थे तो स्कूल कॉलेज का खर्च चलाना है आर्मी का खर्च चलाना है और इसका पैलेस जो की बहुत आलिशान पैलेस था उस आलिशान पैलेस का खर्च चलाने के लिए पैसे की जरूरत थी और पैसा इनके पास था नहीं और साथ-साथ इन्होंने क्या कर लिया कि उस टाइम लड़ाई चल रही थी अमेरिका की सुतनतर संग्राम की लड़ाई चल रही थी उस लड़ाई में इन्होंने अपनी आर्मी भेज दी और अपनी आर्मी जो भेजी तो आर्मी के लिए तो पैसा चाहिए होता था तो इसके यह उन जनाब ने अपने पुरे मेंटरेंस चलाने के लिए और आर्मी के खर्च के लिए जो आर्मी नोंने अमेरिका भीजी थी आर्मी को अमेरिका भेजा गया क्यों भेजा गया क्योंकि अमेरिका में बिर्टेन के खिलाफ अजादी की लड़ाई चल रही थी वहाँ पे जॉज वाशिंग्टन, बिंजमिन फ्रेंक्टिंग जैसे खदावर नेता इस लड़ाई को लीड कर रहे थे तो फ्रांस के राजा ने अपनी आर्मी भेज़ दी वहाँ उनके सपोर्ट में तो फ्रांस की लड़ाई इंग्लेंड से थी और इंग्लेंड की लड़ाई अमेरिका से थी तो जाहिर सी वाई से दुश्मन का दुश्मन दोस्त हो याता है तो फरांस ने अपनी आर्मी फिर दी अमेरिका में लेकिन प्राबलम यह था कि इनके पास पैसा नहीं था तेन जनाब ने अकलमंदी यह दिखाई पहले कि लोग बड़ा अकलमंदी इसलिए हुआ करते थे कि आप लोग पढ़ने के लिए लोन लेते तो वह जितना भी इनकम आ रहा था उससे वो लोन चुका रहे थे ज्यादतर भो लोन चुकाने में गुझा दे रहे अपशा आग़ाएगा तो सब कैसे होगा पैसे की कमी है तो सरकार का इंकम आता कैसे तो टैक्स नहीं तो इनके जहन में एक बात आई कि हम tax बढ़ा देंगे, income जादा होगा तो सारा problem loan भी चुका लेंगे और maintenance भी कर पाएगे तो ये लोग tax बढ़ाने के पारे में सोचते हैं और इसके वारे में विचार करने के लिए ये एक meeting बुलाते है अब हम लोग जानना चाहिएं कि आखिर में meeting बुलाए जाता है तो किस की meeting बुलाए जाती है और कौन कौन फरांस में कौन लोग रहते हैं किन पर tax लगा जाएगा तो फरांस की जो लोग हैं उनको तीन हिस्से में बाटा जाता है बाटा गया था उस time पहले को कहते थे, first state, दूसरे को कहा जाता था, second state, तीसरे को कहा जाता था, third state, तो आपको यादर करना बिल्कुल भी मुश्किलना है, अब first state में होते कौन थे, first state में clergy होते थे, clergy का मतलब वैसे लोग जो की church में काम करते, church में father के तौर पे हैं, पास्टर के तोर पर है second state में होते थे nobility nobility में जमिनदालोग जनके पास काफी सारी जमीने रहते थे third state में दो तरह के लोग थे कुछ लोग rich लोग थे और कुछ लोग ग़रीब लोग थे rich लोग में कौन लोग अ गेlles जो middle class में ज्यादा तर लोग lawyer हैं, आपके professors हैं, और poor में servants जो के घर पे काम वगरा कर रहे हैं, किसी के घर पे काम कर रहे हैं, या फिर किसान हैं, peasants हैं. यहां तो आपको बात सुझ में आ रहे हैं, कि first state, second state, third state, ये तीन state में फ्रांस की society को बाट दिया गया था, फ्रांस के लोगों को बाट आ गया था, प्राबलम ये था कि tax जो लगाया जाता था, tax का जो system था, वो बिलकुल inequality बे बेस्ट था, गैर बराबरी बेस्ट था, इसमे clergy है, और nobility है, इनको कोई tax नहीं देना था, tax किसको देना था, सिर्फ third state के वाले लोगों को, और भी क्या problem था, third state वाले ये जो clergy है, इनको भी कुछ पैसा देते थे, उस कुछ tax देते थे, जिसको tithe कहते थे, tithe का मतलब होता है, कि one by, tithe का मतलब होता है, one by tenth, फ्रेंच भा खेती में जो भी इनका उपज हुआ, उसका one by tenth, ये clergy को दे दिया करते थे, और nobility के हाँ कुछ काम भी करना पड़ता था, इनको बहुत कम पैसे में लोग काम करते थे, तो आप समझ सकते हैं, कि clergy के लोग, जब third state के लोग, जब third state के लोग, जब third state के लोग, उनको देखा क जाने, इससे सबसे अधा कुरोधित या गुस्सा कौन होने वाला है, third state के लोग, यहाँ तो बास समझ में आ गई आपको, अब आगे हम लोग ये जानेंगे, कि tax के लिए वहाँ पे क्या system था, और वहाँ पे कौन-कौन से thinker लोग थे, चुकि हमने भी जाना कि third state में कुछ अमीर लोग थे, और वो जो अमीर लोग थे आखिर में, वो पढ़े लिखे लोग थे, जादा तर लोग, और वो कुछ thinker के idea से परभावित हो गए थे, influence हो गए थे, कौन-कौन thinker के idea से परभावित हुए थे, उनके बारे में जानते हैं, उसमें तीन thinker का नाम आता है, इस्पेशली तीन thinker के नाम आता है, जिसके बारे में को किताब में पढ़ना है, उसमें पहला है जॉन लोग, जॉन लोग ने अपनी थे, ये दी, कि आप पहले के जो राजा है, वो कहा करते थे, कि हमको खुदा के दुवारा, अल्ला के दुवारा, भगवान के दुवारा न्यूक्त किया गया है, और हम उसके परते निधी हैं, इस बात को जॉन लोग ने डिनाई कर दिया, इसने कहा कि ये बात पुरी तरह से गलत है, इसने रिफ्यूट कर दिया किस बात को, डिवाइन राइट अफ, इसने पुरी तरह से रिफ्यूट कर दिया, डिवाइन करते थे रूशय करते थे कि जो राजा बने ऐसा राजा हो जो कि लोगों की बात को सुने और तीसरे जो थे उनका नाम था मॉन्टेस क्यों कि बहुत बड़े फिलासफर हुए हैं अपने टाइम के इनका कहतना था कि गौवर्मेंट हो तो उसको उसका जो पावर है उसको तीन भाग में बाड़ दिया जाए लेजिसलेटिव एक्जेक्यूटिव और जिरिश्री ये कहना था मॉन्टेस क्यों का खर ये तीनों थिंकर की बातों से सबसे आदा परभावित कौन होगे मिडिल किलास के लोग थाड़ स्टेट में जो पढ़े लिखे लोग हैं अब आगे थाड़ स्टेट में जो पढ़े लिखे लोग थे अब इन तीनों लोगों की फॉस्ट स्टेट सेकंड़ स्टेट थाड़ स्टेट की तीने लोगों के मीटिंग बुलाए जाती राजा एक जगह मीटिंग बुलाता है वरसाई पैलेस में इन लोगों की मीटिंग बुलाता ह तो first state, second state और third state तीनों के नेता लोग रेप्रजेन्टेटशिव लोगों को बिलाया गया आये जानते हैं कि first state से कितने लोग आए second state से कितने लोग आए third state से कितने लोग आए first state से first state से 300여 second state से भी 300 енного से थार्ट एस्टेट से 600 लोग क्योंकि third the state कि अबादी भी वहाँ पे बहुत ज्यादा थी थाड़ स्टेट से 600 लोग है वहाँ पर प्रॉब्लम क्या था वोटिंग सिस्टम कैसे थी वहाँ वोटिंग सिस्टम यह थी कि फॉस स्टेट की जितने भी मिंबर तीन सो जो मिंबर है यह जो रिप्रेजेंटेटिव है सब का यहां भी तीन सो मिला के एक वोट कॉंट होता था चुकि यह सिस्टम ही बहुत डेंजरस था इस सिस्टम में ऐसा होता कि हमेशा थर्ड़ स्टेट हार जाते वाले को प्रॉब्लम था फॉर्स्ट और सिकंड होको तो कोई प्रॉब्लम था इना जब भी टैक्स लगाए जान इस से बचने के लिए रूषो ने एक एडिया दिया कि हर आदमी का एक वोट कॉंट होना चाहिए तो जब हर आदमी का एक वोट कॉंट होगा तो 300-300-600 यहां भी 600 तो मैच डरा ओजाएगा और अगर इनमें से कोई एक भी सीधा शरीफ और समझदार आदमी निकला तो यह लोग तो मैच मतलब ये लोग तो वोटिंग जित जाएंगा और फिर टैक्स कभी लागू नहीं किया जाएगा तो थर्ड स्टेट की जो नेता लोग जो समझदार लोग थे खास जाएता लोग मिडिल क्लास की लोग थे वो लोग जो है रूशो की आइडिया को उन्होंने करोंगा तो कभी भी टैक्स लगा नहीं पौँंगा तो राजा ने इस बात से इंकार कर दिया कि थर्ड इस्टेट के लोगों को बैठाया भी नहीं जाता था हुए अब होग पर फॉस स्टेट वाले को लेफट साइड में और राइट साड़ में राइट सेक्ड इस्टेट होते हैं और वहाँ जमा होनी की तारीख जो देट है वह 20-0 Pacific 190 को 1енडोर टेनिस खेलने की जगह होती है जो पिलेस होता है इंडोर टेनिस कोड कहते हैं जहां ये लोग जमा होते हैं कॉन लोग जमा होते थार्ड state के रिप्रेजेंटेटीव लोग जो को से वोुख काट करते और यह लोगा अपस में एक यह लोग खुद को नशनल एसम्मली घोशजित कर देते हैं है है खुद को इनलोगोंने National Assembly डिक लिया करदिया और इसका काम क्या था इन लोगों की क्या मकसद क्या था इनका मकसद यह था कि हम लोग एक कानून बनाएंगे और कानून का मकसद होगा कि जो राजा है उसकी शक्तियों को लिमीटिट कर देना ताकि राजा जो शक्ति का प्रदर्शन करें लेकिन वो कानून के हिसाब से अपनी बात को करें राजा ओर दे लेकिन वो कानून बनाने में बीज़ी थे अंदर में ासी टाइम बाहर में हुआ क्या फर拉ans में की मौसम खराब होगई और ये ऐसा बराबर हुआ कि अftर फसल खराब होगए और फसल खराब होनी की वज़ास से फसल खराब होगए अथियुवजास से हर दिन डेली वो जो खाते हैं वो डबल रोटी थी उसकी पूरती नहीं हो पाती थी तो उस टाइम चुकिए फसल खराब हो गई तो उत्पादन घड़ गया तो गेहूं आपका कम हो रहा तो उसके वज़से डबल रोटी मिलना मुश्किल हो गया और जो भी दुकांदार उसस सब्सक्राइब बिल्कुल जमाखोडी कर रहे थे आधांगों मैं पेच रहे थे एक मरतबा ऐसा हुआ कि कुछ महिलाईं क्यूंती और उन्हें दुकां था उस दुकांद कांसender रोटी मिलनें रहा तक से देर लोगों ने ने खुराफाथ हैं के जहन कर दिया ईसstadt कर दिया और फ्रांस की करांती के टाइम का घटना माना जाता है और उसी टाइम एक अफवा फैली कि आप जाने रहे अफवा बहुत तेजी से फैल जाती है लोगों कि पूरी तरह से परिशान थी कोनॉमिक कंडिशन खताब खराब हो चुकी थी खाने पीने का बहुत प्रॉबलम था उसी टाइम ये अफवा फैली कि जो नॉबिल है वो अपने कुछ गुंडों को उन्होंने हायर किया और वो गुंडे क्या करेंगे थर्ड इस्टेट के लोग जो किसान लोग है उनकी जमीनों को में जो फसल जो खेतों में जो फसल है उसको जला के राक कर देंगे और आप समझते हैं कि किसान के लिए खेत सबसे इंपोर्टन चीज़ उसकी फसल सबसे इंपोर्टन चीज़ होता है वही उसका सेलरी होता उसको जला दिया जाएगा तो उस बात को सुनने ही से किसान लोगों का जेहन पूरी तरह से घरबडा गया उन्हों ने सोचा कि इससे पहले क कंट्री में पना लेने के लिए तो समझ रहें पूरी तरह से कंडिशन पूरा ओफ कंट्रोल था ठीक उसी टाइम राजा जो है आर्मी को भेजने का आदेश देता और आगे आप जानते कि आर्मी को भेजने के आदेश देनी के वज़ा से लोग पूरी तरह से बॉखला जाते से और अने बस। लेखिला को तोड़ दिया और पूरे एक-एक पत्थर को ढढा दिया और जितने भी ता उसको ढढ़ भाधा दिया उसको पफिर निलाम कर दिया यही पूरी घटना कहुंरा गइंपर प्समंजर बैकग्गॉंड कि मैं आभी एक्स्प्लेन कर दिया